दोस्तों, आज हम समझेंगे कि क्या फ़र्क है एक ballistic missile और एक cruise missile में। एक ballistic missile का रेंज बहुत ज़्यादा होता है और इसीलिए जब उसको फायर किया जाता है तो वो सबसे पहले चला जाता है अंतरिक्ष में और जब वो अंतरिक्ष से लौट के वापस आता है तब जाके वो हिट करता है अपने टारगेट को। cruise missile का रेंज बहुत ज़्यादा नहीं होता है और वो टारगेट को हिट करने से पहले अंतरिक्ष में भी नहीं जाता है, इसीलिए उसमें होता है जेट इंजन और ballistic missile में होता है रॉकेट इंजन। किसी भी इंजन को चलने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ता है, क्योंकि बिना ऑक्सीजन के कोई भी फ्यूल नहीं जलता और क्योंकि ballistic missile को अंतरिक्ष में जाना होता है, इसीलिए वो अपना ऑक्सीजन सिलेंडर लेके चलता है। अभी तक का सबसे घातक ballistic missile है रशिया का आर एस ट्वेंटी एट सरमट। क्योंकि cruise missile को अंतरिक्ष में नहीं जाना होता है, इसीलिए उसके पास अपना ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं होता है। अभी तक का सबसे फास्टेस्ट cruise missile है भारत का ब्रह्मोस मिसाइल।